असलाम लेकों नादरीन पकड़ पूर्ण में नादरीन आज जो हमारा प्रोग्राम में मुझूदा जो सूर्टेहाला शुबाज सुभाज सुभी की जो गुरुदारी है और इसके अलावा जो है गिलकत बलत्रिस्तान के जो अलेक्शन होने जा रहे हैं इस पर बात करेंगे और इसके अलावा जो हमारा इश्यू है मग्या क्रेश्टों का तारफ करवाता हूं मेरे साथ मुझूद हैं मलक यासर साथ सदर नसाफ विल्पेर विंग शमाली पंजाब और साथ इते श्रीव रखते हैं मगदूम सेयद कमर अबास शाह पाकिस्तान विल्कम टूश्यू है मलक साथ मैं आपके तरफ वाता है क्योंकि एक्षिन को डाउन करने की एक कोशिश की जारी इस जवाले से आप कहते हैं आप बहुत शबूरी आवटू साथ लेखें आप इस पे जतनी मरदी प्रोटिकल स्पोरिंग कर लें पॉइंट स्पोरिंग इस तरह तो जान छूटे की नहीं सीजी सीजी बात है आपके ओंपर आपके ओंपर रिफरंस है आपके खिलाफ बाद कैदा तोर पे जो वादम माफकवा हैं वो पूरे प्रूफ दे चुके हैं सबूत दे चुके हैं और उन एविडिंस की बुनियाद पर नहीं आपको तलब कर रखा था पहले तो आप भागते रहे हैं आप पेश नहीं हुए फिर कभी अदालतों की पीछे चुप जाते हैं कभी एपी सी के पीछे चुप जाते हैं कभी कोई हथकंड़ा बनाते हैं भाई आपके उपर अगर इल्दाम हैं आप जाके कोर्ट में आपने आपको क्लियर करो अगर बेगुना हो तो आप वापस आ जाओगे इसका कोई तल इस से इसका कोई तल्लक नहीं शबाद शरीफ सावी के गरिफतारी के अवारे से और जो अपोजिशन वावेला कर रही है शोर शराबा कर रही है ये सिर्फ और सिर्फ वो अपनी सियसी बका के लिए और आपने जो वरकर हैं उनके जो कारकून है उनको बहुता होसला देने के लिए ये है मकदूम सेयद कमराबास शाशा मैं आपकी तरफ आता हूँ जैसे अपोदिशन का बलावलबुटो का भी बियान आया कि उनके कहा कि ये जो है हत्कंडे इसमाल ना कर अगर सीधा अगर हमें वैसे बता दें कि अगर हम उनका ये भी कहना था कि बलके फ्याद चोहान का कहना था कि ये लजाहिं दे दे दें हम ने एलेक्शन करा दे तो कि इस सुटे हाल इससे मैनेज हो सकता है जी मैं सबसे पहले राइल नियूस का शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने आज एम इशूस के ओपर ये प्रोगाम रखा देखेंजी यहां पर बात हो रही थी अभी बलावल साब के अपने एक स्टेट्मेंट के मतलब बात की देखेंजी रियास्ते मदीना रियास्ते मदीना अगर आप इसके फलस्फे में जाएं या इसकी डेप्ट में जाएं कि रियास्ते मदीना क्या थी परानी रियास्ते मदीना में तो इनसाफ सामने नजर आता है प्रानी रियास्त मदीना में दो का जाता है कि अगर एक कुता द्रह दजला के मकाम पर उसके कनारे में मर गया तो मैं हुमर जिमादार हूँ यहाँ पर आप देखें कि जिसना मेरे चेर्मेन जनाब लावल बुटो जर्दाई साहब ने कहा कि जी अत्कंडे अत्कंडे क्यों इस्तमाल हो रहे हैं जिस मुलक में चेर्मेन नैब यानि कि जिसने करना है कि ये लोग चोर हैं जिसने करप्शन को सामने लाना है वो इखलाकी पस्तवी का शकार है और रियास्त मदीना में वो नैब का चेर्मेन है जिस मुलक में जांगीर तरिंग या से करप्ट लोगों क मुल्क से बगा दिया जाता है जिसमें पर्वेस खटक के उपर हाथ नी डाला जाता मौझूदा वजिर्याला के पी के पंजाब काबीना तमाम की तमाम उठा ले जो वफाग में आपकी काबीना बैठी हुई है उसको उठा ले फिर आप ये देख लें कि सुप्रीम कोट के अ कुछ नकुछ अंदर जरूर ऐसा था कि जिसकी वजह से सुप्रीम कोट उनको रास्ता नहीं दे पाई और उनके उपर जर्माना किया अब आजए हैं मेरे चेर्मेन के बियान की तरह तो अब जैसे ही जनाब आप जो जमूरियत पसंद ताकते हैं उनको आप जो है वो दिव कहा ही जा रही है इनसाफ कहां पे है और अकुमत के जो कारिंदें यह वो अपना स्रोरसूब किस कदर इस्तमाल कर रहे हैं तो मेरे भाई वहां पर भी खुमत को पता है कि हम ने बुरे उनको बुरे तरीके से शिकस्त हो नहीं है इसलिए स्यासी कुटों को दबाया जा रहा इंशालाँ अब यासर साब मैं आपकी तरफ आता हूं मुझूदा जो है मंग्याई की शरा मुझूदा है मंग्याई की शरा बहुत बढ़ रही है अवाम परेशान है इसको अगर कंट्रोल ना किया गया तो आप समझते हैं गरीब जो है और पहली गरीब है वो खाना खाने से बी आपको पता है कि वो खाना भी नहीं खाते इतने गरीब है करोन में भी हलाँ थैसे तो मग्याई की शूर्टे आलों कैसे आप कंट्रोल करें गड़े जी वाटू सब देखें पहले जम्हें आपने भाई कि बात का जवाब देना चाहूंगा यहनों ने नाइब चर मैं क कि बात की है तो मैं इन से पूछने जाओंगा कि ने अपॉइंट किया है अमरान खान ने लगा ये ने लगा ये तो मुस्लिम लीग नून और बीपल पार्टी ने इसको अपॉइंट किया था और बाकी आपने काबीना की आप बात करते हैं बई वजीराला पंजाब उस्मान बुजदार पेश हो किया है वहां पे अलीम खान और सिप्टैन हमारे वजीरे जिंगलाद हैं वो रह किया हैं वहां पे अलीमा खान आपनी रसीदे और सबूत जो है सुप्रीम कोर्ट में दे किया ये आप अपने फलूते वाले और कुलफी वालों का आप इसाब दे उनके जितनी भी गवर्नस है उनको इसका पूरा एसास है और पूरी कोशिश कर रहे हैं चेक एंड बैलंस की अभी प्राइस कंट्रोल कुमेटिया जो हैं वो बनाई जा रही हैं बहुत सारे डिस्टिक्ट में वो फाल हो भी चुकी हैं और बाकी भी की जा रही हैं इन्शालला य ये वक्ती तोर पे एक जो आपको बता है मुलक में एक माफिया है जब भी हकूमत कोई किसी तरफ से एक्शन लेना चाहती है तो हकूमत को डी ट्रैक करने के रिए मुफ़रे होते हैं जो एक माफिया मिलके वो उन्हें सपोर्ट करने के रिए उतार चड़ाओ कीमतों में व वो इस्तिकाम होगा और हर चीज़ आप अगर पांच दा साल के बाद भी आप देखेंगे तो वो एक ग्रास रूट लेवल पर बिरकुल जो स्ट्रक्टर है प्राइस का दिजाम जो है वो मतारफ करवाने जा रही है हकूमत मेरे ख्यादा नहीं दो चार रफ़तों की बात ह एक वादे शकल आपके सामने आ जाएगी और उसमें हर चीज बिरकुल सामने भी होगी कोई चीज़ अगर किसी चीज़ की प्राइस बढ़ेगी भी जाई तो उसका मेरे ख्याल में कोई रीजन या कोई उसकी जिस्टिफिकेशन भी जो हगूमत देगी शाजी क्या यह समझ सबसे बड़ा फोरम है जिई और मैं समझता हूँ कि मुलकी मामलाद जो है वहीं पे ज़ेर बैस आने चाहिए और मुलकी मामलाद का जो है हल भी वहीं से होना चाहिए और यहां पर अभी महिंगाई की बात हो रही थी देखें जी जिस मुलक का प्राइम मिनिस्टर यह कहे कि डालर जब महिंगा हो जाए तो समझें कि हुकमरान चोर है तो मैं समझता हूँ कि इस से आगे डैस की जरूरत नहीं है जिस मुलक में अदवायात महिंगी हो जाए आटा महिंगा हो जाए चीनी महिंगी हो जाए और प्राइम मिनिस्टर कहे कि यह महिंगाई इस वज़ए से इनका रेट हम इस वज़ए से उपर लेके गए हैं ताकि यह आवाम को दस्तियाब हो मतलब मुझे समझ नहीं आती कि माफिया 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 का लफ़ इस्तमाल किया जाता है भाई यह तो आप माफिया को फाइदा पहुंचा रहे हो तो आप खुद डेकलेर्ड कर लो कि की माफिया के हेड़ दो नहीं हो आप आपकी जिमादारी है क अगर कोई मैडिसन है तो वो सस्ती और बरवक्त अवाम तक पहुंचे आटा है तो वो सस्ता मिले जीनी है तो वो सस्ती मिले मुल्क का वजिर आज़म ये स्टेटमेंट देता है कि अद्वायाद को महिंगा इसलिए किया गया कि ये मुल्क में दस्तियाद हो तो मुझे आप बताएं कि आप पार्लिमेंट जैसे बड़े फॉरम की बात कर रहे हैं जिस मुल्क के वजिर आज़म की नायल ही का ये आलिम हो कि वो कहें कि दुवाईया महिंगी हुई हैं ये इसलिए कि गयी हैं कि ये आम अवाम को दस्तियाब हो तो मेरे भाई मैं समझता हूँ कि इस मुल्क का अल्ला ही हाफिज है और ये शायद कलमा गो मुसल्मानों के नमाजों की वज़ा से ये चल रहा है वरना मैं समझता हूँ कि ये जो मौझूदा की आदत है नायलतरीन की आदत है और अब मैं अदारों के आगे भी अपील करता हूँ कि बराए महरवानी बराए महरवानी आप कुछ सोचें इस तब्दीली से एक कदम आगे जाएं और इनको तब्दील करें यासर सब मैं आपकी तरफ आथा हूँ जैसे आपके जो है वुजरा वो ब्यान बाजी ये करते हैं कि आप स्टीफ़े दें हम दुबारा अलेक्शन करवाएंगे तो अगर अगर अभी स्टीफ़े देती आप अपोजिशन तो आप समझेंगे कि इतना काम आपने किया है कि आप दबारा जो है व्हकूमत बना सकेंगे इसमें कोई शक्स शुबह नहीं है अपोजिशन आपको करें कोई ग्राउंड पर आपको टीवी टैनलों की अपोजिशन नदर आती है आप गली मरलों में और अगर ग्रास उल्ट लेवर पे जाएं आप ग्राउंड पे जाएं तो आपको अपोजिशन नदर नहीं आती रिजैन करता है तो उसकी जगह पे अलेक्शन होते हैं बाय अलेक्शन होते हैं और अस्तीफ़ की बात तो करती है अपोजीशन और एक आज बार कोई मेरे खिर में एक पार्टी ने की भी है लेकिन वो अस्तीफ़ कभी भी नहीं देंगे आप ये बिलकुल जिहन से ये निकाल करनी चाहिए पॉइंट स्कॉरिंग और एक दूसरे के उपर खाम खा की तनकीद और नुक्ताचीन ही जो है उस तरफ नहीं हमारे मुलक के और बहुत सारे मसले मसहले हैं हमारे और बहुत सारे चेलेंज़ हैं जिनसे निमन्टने के लिए मेरे ख्याल में इस वक्त सब को एक हो के साथ चलने की दरूरत है शासाब मैं आपकी तरफ हाँगा जिस तरह मलक साब ने बड़ी प्यारी बात की तो मैं बार बार अपने प्रोड़म में ये सवाल उठाता हूँ तो जरजारी साहब और शबाशरी साहब ने एक दफ़ा पारलिमेंट में ये बात की थी अब व सियासी फिजा को सियासी के अद्तें बेतर बनाएंगी हमारे मुलक का जो माशी नजाम है वो बेतरी की तरफ जाएगा मुलक तरकी करेगा लेकिन अब एक पसे मनजर भी देखना पड़ेगा मैं समझता हूँ कि हमारे विजरियासम जो हैं वो बिसिक तोर पे एक इंतापसा तबीयत के मालिक हैं फलाँ को लटका दूँगा अपने धरनों में उनकी स्पीचिस सुनी होंगी फलाँ के साथ ये कर दूँगा फलाँ के साथ ये कर दूँगा मैं समझता हूँ कि इमरान खान साब को भी इस खोल से बाहर आना चाहिए और मुलकी बेतरी के लिए तमाम सि देख लें के मिंगाई जो है वो अपने नुक्ता अरूज के ओपर है तो इन तुमाम चीजों में से आप देख लें के सोवियत यूनियन के साथ क्या हुआ ठीक है सुपर पावर था हो ठीक है लेकिन जब वहां पर गरीबी ने राज किया तो मुलक टूटा तो मैं अल्लह स मैंज़ा हों कि عمران خان صاحب को अपनी इंतापसंदी के खौल से बेसिक टोर पे मैंने जो उनको जितना स्टडी की है वो इंतापसंद तबीयत के माले के हैं उनको इस इंतापसंदी से निकल के मुलक की जो सियासी क्यादत है उसके साथ बैट के मुलक की बेतरी के लिए फैसले किया कि जी क्या ओपोजीशन रिजाइन करती है तो ये दोबारा अलेक्शन करवा के आप गोर्मेंट बना लेंगे भाई जान मुझे एक बात बताएं कि ऐम के मतलिक क्या जनाब इमरान खान खान साब का सोच्टी या क्या इस अलफास थे है पंजाब का सबसे बड़ा ढाकू इमरान खान साब ने किसको करार दिए पिर उन्हीं के पाओं में बैञटना पड़ा मुझे ये बताएं कि क्या ये इस प Houzen में हैं कि ये दुबारा अकूमत बना सकते हैं और ये अकूमत तो मांगे-तांगे की है तो माम आप देख लें कि तमाम जो कैबनट है इस टाइम उसमें नेफ जद्धान बैठी हुएं पंजाब की उठा लें केपी के की उठा लें आप वफा की उठा लें इनके उपर तो क्वेस्टन मार्क हैं देखें यही अमरान खान साब कहते थे किस मुल्क में इतने अरब रोजाना जा रहा है ओ भाई अगर वही अरब आपने डेली का महाना आज दो साल हो गये हैं आप गोर्मेंट में वही आपने सेफ किया होता उसी क्रॉप्शन को रोका हो तो आप मुझे यह बताएं कि हमारे मुल्की माशी जो सुरतियाल है वो इसकदर बिगड़ी ही होती इसका मतलब यह है कि क्रॉप्शन आज भी अरूज में तो मैं तो जो आपका सवाल है मैं समझता हूं और दौा कर सकता हूं कि मुल्की तमाम सियासी क्यात्ते हैं ठीक है स जमूरी गहर पारलमानी रविया था उनका और उसमें जो सियासी क्यात्ते हैं जो जमूरियत पसंद हैं जो डेमोक्रेट हैं उनको बोलने का मौका नहीं दिया गया तो मैं समझता हूं कि अल्ला करे हमारे मुल्क के अलाद बेतर हो और इमरान खान साब को कुछ समझ आजए जी मलक साब मैं अब की तरफ आता हूं जिस Daran अपडिशन का भी ये कहना है कि इसारा बहुंज से वुजरा जो है KPK, B.E.R. टीम सूबा जो है इसके लावा और भी जो है शूगर का जो एक इशू उठा था उसके बाद अलीम खान तो उनका भी ये कहना है कि अगर हमारा इतसाब हो रहा है तो आपने वुजरा का भी इतसाब हो इस पे आप मिल्क साब क्या कहें तो मैं कमर्शाथ साब का जनको मैं थोड़ा सा याद करा दूँ देखें, वट्टू साब बेन अजीर बुटो शहीद के रही है मेरे दिल में बहुत ज़्यदा इतराम है और जलुफकार अली बुटो शहीद साब के मतलिक भी बड़ा बड़ी रस्पेक्ट है और बड़ी इजदत है वो इस मुलक के बड़े रीडर थे लेकिन पीपल पार्टी के कारकुनों को ये कतन और कभी भी नहीं बूलना चाहिए कि जिसको ये दियावलाग शहीद का बेटा कहते थे उस के साथ कहां तक इनकी किन्फलेक्ट था कितनी मुखालफत थी कहां तक मामला नवे की दियाई की सियासत आप अगर ले लें वो उठाएं तक्रीरें जियावलाग की बरसी में जो निवाद शरीफ साब ने मौतरमा बेन अजीर पुट्टो साब के सहबा के मुतलेक फरमाया था मैं तो वो इखलाकन दुराना भी नहीं चाहता हूँ तो ये चीजें मैं नहीं समझेता कि ये कोई डिसकस करने वाली है बाकी पंजाब का डाकू किसी को कहा है इमरान खान साब ने किसी वाद कहा था या MQM के साथ क्या मामलात थे MQM के अगर लोगों के उपर कोई अलिगेशन है या चार्जिस हैं या जोदरी विरादरान के हैं तो वो उनके उपर मलक साब मेरा स्वाल जो है कि ऑपोडिशन का कहना यह है कि जो आपकी हुजरा है उनका के मैं ब्रेक टी चलता हूं ब्रेक बद वापस आता हूं तो मलक साब से ब्रुष चाल कर झाल